Hello students, how are you all. आज की हमारी क्लास है microbiology bsc third year student के लिए, उनके पेपर फर्स्ट की थर्ड यूनिट ली गई है। ये उसका पार्ट फिफ्थ है। आज के हमारे टॉपिक का नाम है soil management, कृषि की mitti ka prabandhan करना, and myself professor ruqaiyya। तो चलिए आज की हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैनेजमेंट ऑफ एग्रीकल्चरल सॉइल, कृषि की mitti ka prabandhan। हमेशा मैनेजमेंट ऑफ एग्रीकल्चरल सॉइल करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि successful farming begins with the quality of soil. जब भी हम किसी भी तरीके की अच्छी फार्मिंग देखते हैं तो वह किसी भी वहाँ पर पाए जाने वाली सॉइल की क्वालिटी पर ही डिपेंड करता है। यह सॉइल में जब अच्छी अच्छी क्वांटिटी का से पानी मिलेगा और एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होंगे, तब वहाँ पर पाए जाने वाले या वहाँ पर उगाने वाले जो हमारे क्रॉप्स हैं उनको भी अच्छी क्वालिटी प्राप्त होगी। इसी हेल्दी सॉइल की ही वजह से हम और इसी हेल्दी सॉइल उसके साथ ही साथ वहाँ पर अगर अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ वाटर और सूर्य की किरणें हैं तो इससे हमारी फार्मिंग भी बहुत ही अच्छी होगी। तो इसीलिए हमें मैनेजमेंट ऑफ एग्रीकल्चरल सॉइल करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब यहाँ पर हम कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं एग्रीकल्चरल सॉइल के। Soil management protects and increase soil performance. जब भी हम सॉइल का मैनेजमेंट करते हैं तब वह बचाता है या सबसे ज़्यादा बढ़ाता है सॉइल की परफॉर्मेंस को, मतलब सॉइल की क्वालिटी को। इट ऑल्सो रिड्यूसेस एक्सपेंसेस, वो बहुत ही कम खर्चे में हो जाता है। साथ ही साथ वो प्रिवेंट करता है, बचाता है हमें पॉल्यूशन से, प्रदूषण से। इट इम्प्रूव्स क्रॉप क्वालिटी. जैसे मैंने कहा था कि सॉइल की परफॉर्मेंस अगर अच्छी होगी, सॉइल की क्वालिटी अच्छी होगी, उसके साथ फिर वहाँ पर जो हम क्रॉप उगा रहे हैं उसकी भी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होगी। It also helps in rapid and successful root growth. वहाँ पर जो क्रॉप हमने लगाई है उसकी रूट की भी ग्रोथ बहुत ही फास्ट होगी, जिससे हमारे क्रॉप की भी ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाएगी। अब सेकंड पॉइंट है methods of soil management. Soil manage की प्रणाली। सॉइल मैनेज की प्रणाली में सबसे पहला ही पॉइंट आ जाता है सॉइल का एनालिसिस करना। soilanalysis मतलब mittikavishleshan। जब भी कोई फार्मर अगर किसी भी मिट्टी पर कोई क्रॉप उगाने वाला है तो वो सबसे पहले वहाँ की सॉइल का विश्लेषण करता है, सॉइल का एनालिसिस करता है। ये देखता है टेस्ट करके कि वहाँ पर appropriate amount of soil nutrients, humus content और पीएच वैल्यू क्या है, वहाँ पर कितने सॉइल न्यूट्रिएंट्स पाए जा रहे हैं, वहाँ पर कितना ह्यूमस है और क्या पीएच है।
ये सब जान लेने से उन्हें सबसे ज़्यादा फायदा क्या होता है कि ये according to the content of nutrients in the soil and the crop requirements, it is easy to determine the necessary amount of fertilizer. जब उन्हें पता चल जाता है कि इस पर्टिकुलर सॉइल में कितना ह्यूमस है, कितने न्यूट्रिएंट्स है और कितना पीएच वैल्यू है, तो उन्हें ये समझ में आता है कि उन्हें कितना फर्टिलाइज़र ऐड करना है, जिससे उनकी कृषि मतलब उनकी खेती बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ हो जाए और उनको बहुत ही फ़ायदा हो और वहाँ पर उगाने वाले फल जो है उसकी भी क्वालिटी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी हो। और जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता कि न्यूट्रिएंट्स इन द सॉइल क्या होते हैं तो वो प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखें। प्रीवियस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अब यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं नेक्स्ट पॉइंट है ऑर्गेनिक फर्टिलाइजेशन, जैविक खाद। अब जैविक खाद क्या होता है? जैविक खाद में क्या होता है कि मिट्टी में पाए जाने वाले अलग-अलग तरीके के लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं। वो लिविंग ऑर्गेनिज्म वहाँ पर पाए जाने वाले प्लांट्स भी हो सकते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी हो सकते हैं, साथ ही साथ वहाँ पर कोई छोटे मोटे अगर इंसेक्ट मरे हैं, कीड़े हैं या दूसरे कोई भी जानवर है, तो जितने भी वहाँ पर अगर रहते हैं या वहाँ पर मर गए हैं तो वो सबको मिलाकर ऑर्गेनिक फर्टिलाइजेशन होता है, मतलब खाद बनती है। क्योंकि वहाँ पर जो अगर माइक्रोजम्स मर भी जाते हैं या लिविंग ऑर्गेनिजम्स मर भी जाते हैं तो वहाँ पर पाए जाने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उन्हें डिकम्पोजिशन के द्वारा ख़त्म कर देते हैं और उन्हें एक खाद में तब्दील कर देते हैं। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो ये पिक्चर में, living plants take up nutrients from humus in the soil. Humus मैंने बताया है सभी पहली या सेकंड वीडियोस जो मैंने अलग-अलग पार्ट्स में दी है सॉइल सॉइल microbiology में, वहाँ पर जाके ह्यूमस के बारे में जान सकते हैं अगर किसी को भी कंफ्यूजन है तो। प्रीवियस वीडियोस ज़रूर देखिए इससे रिलेटेड, इससे आपको पता चल जाएगा कि ह्यूमस क्या होता है। अब जब लिविंग प्लांट्स किसी भी तरीका के ह्यूमस लेता है सॉइल में से, तब वो बहुत अच्छे से ग्रो करता है, लेकिन एक टाइम के बाद वो ओल्ड हो जाता है, मतलब वो बूढ़ा हो जाता है और वो धीरे-धीरे मर जाता है। उसी तरीके से जब वो मर जाते हैं तो वहाँ पर पाए जाने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उन्हें डिकम्पोज कर देते हैं डिकम्पोजिशन प्रोसेस के द्वारा, क्रिया के द्वारा, और फिर से वह soil organisms feed on dead plants rotting them down to humus, और वो फिर से ये जितने भी डेड प्लांट्स हैं वो आ जाते हैं ह्यूमस में। यही ह्यूमस कंटेन करते हैं अलग-अलग तरीके के न्यूट्रिएंट्स और फिर से वो न्यूट्रिएंट्स ले लेते हैं एक नए प्लांट और वो अपनी ग्रोथ करते हैं। ये साइकिल हमेशा चलती रहती है और इस वजह से हमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइजेशन बहुत ही लाभदायक होता है क्योंकि वो कम्प्लीटली नेचुरल होता है।
अब ऑर्गेनिक मैटर को यूज़ करने से सबसे ज़्यादा फ़ायदा क्या होता है कि सॉइल का स्ट्रक्चर बन आ, अच्छा हो जाता है, इम्प्रूव हो जाता है। सॉइल के स्ट्रक्चर में तीन पार्ट तीन आपको पार्टिकल्स मिलेंगे, clay, silt and soil. Okay, clay, silt and soil. अब आप इससे ऑर्गेनिक फर्टिलाइजेशन बढ़ाने से ये भी फ़ायदा होता है कि वहाँ पर जो जो वाटर और न्यूट्रिएंट को होल्ड करने की जो कैपेसिटी सॉइल की हो जाती है वो बढ़ जाती है। सॉइल भी प्रोटेक्ट हो जाता है इरोजन से। इरोजन मतलब मिट्टी का कटाव होना भी कम हो जाता है। इसके साथ ही साथ वहाँ पर पाए जाने वाले जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं सॉइल में, उनकी भी क्वांटिटी एंड क्वालिटी ज़्यादा हो जाती है, जिससे वह बाकी प्लांट्स को हेल्प करते हैं ग्रो करने में। अब नेक्स्ट पॉइंट है biological, physical and chemical soil protection measures. हम किस तरीके से कि सॉइल को बचा सकते हैं, इसके लिए प्लांट, इसके लिए फार्मर्स अलग-अलग तरीके के प्रोटेक्शन मेजर्स निकालते रहते हैं। सबसे पहले प्रोटेक्शन मेजर है क्रॉप रोटेशन। ये सभी ने सुना होगा कि फसल का चक्रीकरण किया जाता है, जिससे क्या हो जाता है, एक ही एक ही ज़मीन पर अलग-अलग तरीके के क्रॉप उगाए जाते हैं, खेती की जाती है। सेकंड है क्रॉप आइसोलेशन, मिट्टी का मिट्टी का अलगाव करना। फिर है मिक्स्ड फार्मिंग, मिश्रण कृषि करना। फिर है प्रो, प्रॉपर प्लांटिंग टाइम, बराबर अगर हम प्लांटिंग टाइम रखेंगे तो इससे ये फ़ायदा होगा कि सही वक्त पर ही सही क्रॉप उगाया जाएगा और इससे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का क्रॉप हमें मिलेगा अगर वो सही टाइम पर उगाया जा रहा है तो। उसका सही टेम्परेचर मिलेगा, उसको सेम ह्यूमिडिटी, ऑप्टिमम ह्यूमिडिटी मिलेगी, तो इससे उसकी ग्रोथ भी अच्छी रहेगी और उसकी क्वालिटी भी बढ़ेगी। Organic soil coverage and barriers, इससे क्या होता है कि सॉइल को इतने अच्छे से कवर करना या वहाँ पर बैरियर्स बनाना जिससे उसकी सॉइल बहती ना चली जाए। रो का मेंटेनेंस करना मतलब कतारों को अच्छे से मेंटेन करना, ग्रीन मैन्योर का यूज़ करना और अलग-अलग तरीके के केमिकल और natural soil and plant treatments करते रहना। अब लास्ट पॉइंट है हमारा proper drainage and irrigation. Drainage और इरिगेशन का मतलब होता है कि जल का निकास बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर जल का निकास बराबर नहीं होगा तो वहाँ पर जो प्रॉपर ह्यूमिडिटी और ऑप्टिमम ह्यूमिडिटी में यंग प्लांट्स अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएंगे, उनको ऑप्टिमम ह्यूमिडिटी नहीं मिल पाएगी। सॉइल विथ लेस ड्रेनेज में accumulate high amounts of water. जिस मिट्टी में आ, पानी की क्षमता सोखने की, आ, जिस मिट्टी में ड्रेनेज सिस्टम बराबर नहीं होता है, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पानी इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से वह हानिकारक हो जाते हैं नए प्लांट्स के लिए जो वहाँ पर उग रहे हैं, क्योंकि वो उन्हें नेगेटिव इफेक्ट करने लग जाते हैं, चाहे वो प्लांट्स हो या चाहे वो वहाँ की सीड्स हो। On field where the water is insufficient, अब जहाँ पर पानी कम है, अगर पानी ज़्यादा होगा तो ड्रेनेज बराबर होना चाहिए, लेकिन अगर पानी कम है तो वहाँ पर इरिगेशन बराबर होनी चाहिए। इरिगेशन का मतलब सिंचाई बराबर होनी चाहिए। हमेशा किसी भी तरीके की खेती करने के वक्त किसान ये ज़रूर ध्यान रखता है कि इरिगेशन प्रॉपर हो, सिंचाई सबसे पहले हो, क्योंकि इसी सिंचाई से ये फ़ायदा होता है कि फार्मर can adjust the water needs according to the crop requirements. वो ये देख लेते हैं कि वो जो आ, जितने भी क्रॉप्स उगा रहे हैं, किसी भी तरीके के अगर वो वहाँ पर क्रॉप उगा रहे हैं तो उस क्रॉप को कितनी रिक्वायरमेंट है, कितनी ज़रूरत है पर्टिकुलर पानी के अमाउंट की, उसे इतना ही अमाउंट ऑफ वाटर दिया जाता है उस पर्टिकुलर क्रॉप को। ओके, आज की हमारी वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। Thank you.